तो क्या thought process होता है जबी आप एक company में invest करते हो What are the three things जो आप देखते हो कि ये तीन चीज़े company में होनी चाहिए एक तो मैं founder की तरफ देखे founder क्या है, उसको background क्या है उसका जोश है, उस business के लिए क्या passion है बहुत ही important हम देखते है कि क्या करना चाहता है और जो करना चाहता है वो उसका market बड़ा है या बहुत ही छोटा है अच्छा एक बड़ा market होना चाहिए बहुत ही important और तीसरी चीज़ जो है उसका scalable होना चाहिए जल्दी वो growth होना चाहिए month on month शूराथ में 50% 100% bro तो ये तिस दो तेन चीज़े आमेजिंग